इसलिए अब प्राद हुआ पैसा आया उस पैसे का इससे दुरूपयों घुबा इसको करते मणी लॉंड्री नमस्कार आपके साथ एरोहित बिहार के पुर उप्यमुक्यमंत्री और राज्य सबा सांसद सुसील कुमार मोदी एक बार फिर से लालू परिवार को और उप्यमुक्यमंत्री तेजस्वी आदो को घेरते ने दरा रहे हैं आपको बता दे कि उन्होंने यह सवाल भी वह पूछते नहीं दरा रहे हैं याकिर इतने कम समय में तयस्वी आदो इतने संपति के माली के कैसे बन गया और देखिए तमाम चीजों की उजागर करते हुए क्या कुछ कर रहे हैं पुर उप्यमुक्यमंत्री सुसील कुमार मोद आप दे केस वीडियो में तो कई बार हम लोग भ्रवित हो जाते हैं कि कौन सा मामला क्या चल रहा है तो पहला तो है कि चारा गोटाला जिसकी पूरी जानकारी आपको है कि दूसरा मामला है आयार सीटी सी गोटाला जिसमें तेजस्वी आदोपर चारशिट फाइल हो चुक जमीन के बदले नौकरी लिखवाने का मामला नौकरी के बदले जमीन लिखवाने का मामला तो अभी के दिनों में जो कारवाई हो रही है वो तीसरे मामले को लेकर हो रही है कि जब लालु यादब 2004 से लेकर 2009 के बीच में भार सरकार में रेल मंत्री थे उस समय में रेलवे क कि नौकरी जिन लोगों को दी गए उसमें से बहुत सारे लोगों से जमीन लिखवा ली गए इसलिए जो करते हैं नौकरी के बदले जमीन लिखवाना तुम मुझे जमीन दो मैं तुम्हारा काम करूगा तो यह जो मामला है रेलिवे की नौकरी के बदले जमीन लिखवाने से जुड़ा मादला है इसकी जाद CBI कर रही है इस मामले में दर्ज हो चुकी है और यह जो महागडबंदन की सरकार आने के पर इसा नहीं कि सरकार बनने के बाद कारवाई हो रहे हैं तो कारवाई प्रारण हो गई थी महागडबंदन की सरकार बनने के पहले और अभी इडी इसमें प्रवेश कर दे और ईडी कम प्रवेश करती है जब किसी मामले में अपराद से पैसा निकलता पैसा आता है क्राइन किया लिया प्राध हुआ पैसा आया उस पैसे का किस तरह से दुर्पयोग हुआ या उपयोग हुआ इसको कहते मनी लॉंड्री तो यह जो एडी एइंफोर्स्मेंट डिरेक्टर डिरेक्टर रेड पर वरता अंदिर देशाले अभी जो पूस्ताच होई हाल के दिनों में तीन-चार दिन पूर है जो चौबिस चिकानों पर जो रेड हुई जो पूस्ताच होई वह इडी की रेड थी उन्हां की सीबियाई तो इसलिए और जो बेल का मामला था वह सीबियाई से जुड़ा मामला था जिसमें की 25 तारिक को ते जिस्वी आदों को हजिर होना है 1088 new friends calling नई दिल्ली का चारमंजिला आलिशान मकान है जिसकी कीमत डेड़ सो करोड़ पे से ज्यादा है और जिस मकान के आज मालिक हैं ते जिस्वी प्रशाद यादा हो और एक कंप्री जिसका नामें एक इंफो सिस्टम प्राइवेट लिटेड उस कंप्री के भी मालिक हैं ते जिसी प्रशाद यादा हो तक यह जो एक इंफो सिस्टम प्राइवेट लिटेड है इस कंप्री ने जमीन खर दिये हजारी राय से यह हजारी राय ने अपनी जमीन ओने पने दाम पर एक इंफो सिस्टम को बेच दिया 2006 में और उसके बदले में हजारी राय के दो दिल चंद्रकुमार और प्रेम चंद्रकुमार इनको जबलपूर और क्वर्कता में 2006 में रेल्वे की नौकरी लग गए तो जिस व्यक्ति के दो भतीजों को रेल्वे में नौकरी लगी उस हजारी राय के हजारी राय ने अपनी जमीन दानापुर महुआबा की जमीन एके इंफो सिस्टम प्राइविट लिमिटेड को और वो जमीन उसने लिख दिया और यह जो हजारी राय ने महुआबा की जिस जमीन को लिखा 21 फरवरी 2007 को यह 9527 वर्क फूट भूखंड है जो दस राग तिरासी हजार में नकत भूपतान कर उस जमीन को ट्रांस्वर किया गया मित्रव यह जो एके इंफो सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड है यह कंप्री क्या इसको जाना बहु जुरूरी है एके इंफो सिस्टम का मत्ता होता अमित कात्यार इंफो सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड और यह अमित कात्यार कौन है तो जब रावडी देवी बिहार क कि मुख्यमंती थी 2000-2005 पीच में तो बहिटा में एक बियर की फैक्टरी लगी ती जिसका नाम था आइसबर्ग प्राइबिट लिमिटेड यह अमित कात्याल की कंप्री थे आइसबर्ग प्राइबिट लिमिटेड इसे राबड़ी देवी के मुख्यमंती रहते उनकी मदद स सब्सक्राइब और भीटा में वियर की फैक्टरी लगा ज स इस कमपनी में लालू यादव की दो बेटियंगं धी सब्सक्राइब थी यह एक हम सिस्टम अमिद काथे से एक हमत का तक अमित कात्या तक हिसके इनिफ्र सिस्टम प्राइवेट लिविटेड यानि भाई राजेस कात्या इन दोनों भाईयों ने अपना शेर आपको मालों कंप्री में शेर होता है और जिसके पास शेर होगा भाई कंप्री का मालिक होगा तो आज के तिथी में इस कंप्री में ही साड़े आठ sul?!?! शेर आपड़ी देवी की नाम से र पंध्र सौ शेर जो Duty3ि आदर के नाम से दो जैसा से लेकर आज तक इस कंप्री की मिल्कियत किसके पास के पास है मालकियत किसके पास है और आपिदेवी और तेजिसवी आदर के पास और मात्र एक लाख रुपे में इन लोगों ने शेर खरदी और शेर खरित कर एके इंफो सिस्टम के वो मालिक बन गए इस कंप्री में तेजश्वी यादव तेजपरता प्यादव चंदा यादव पहले डायरेक्टर थे लेकिन बाद में उन्होंने डायरेक्टर के पत से इस समय रागनी लालू कि जो रागनी यादव नाम आता उसका वास्ता में रागनी लालू है यह रागनी लालू उसकी डायरेक्टर कोई बन सकता लेकिन मालिक वही होता जो शेर होड़र होता जिसका कंपनी का शेर होता है यह जो एके इंफो सिस्टम प्राइविट त्यान इंफो सिस्टम प्राइविट लिमिटेड हैं इसके 57 परसंद शेर राभरी देवी के नाम से और तीन पजन्द शेर जो वो ते जस्वीयादों के नाम से और इस प्रकार Está एक लाख रुप्य में एक इंफो सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड के यह लोग मालिक बन गए और इसी कंपनी इसी कंपनी के नाम से हजारी राय ने अपनी जमीन रिजिस्ट्रि कर दिया तो प्रणाम क्या हुआ कि जमीन एके इंफो सिस्टम में आ गई और उस कंपरी के मालिक कौन हो गए राबडी देवी और तेजश्वी आदव तो आज उस जमीन के मालिक कौन है तो राबडी देवी तेजश्वी आदव उस जमीन के मालिक है और ये वही अमित कात्याल है जोनों ने 2010 में तेजस्वी आदव को साड़े 9 लाख रुपे की गाड़ी उपलब कर रही थी अमित कात्याल के कंपनी है ट्राइंगल ट्रेडिंग लिमिटेड उसने 2010 में टेजिस्वी आदव को Grade 9.69 रुपे की गार्णी पुलब्ड कर रही हैं और इस अमित कात्याल ने बाको करज कर दिए लेकिन हमित कात्यार ने जो करजा दिया उसे वापस नहीं लिया करजा माफ कर दिया रही और इस एक के इन्फो सिस्टम प्राइबी लिमिटेड ने आज तक कोई बिश्नस नहीं किया कोई कंप्री का तो नायतो कंपनी का Ternover है नहीं कंपनी का कंपनी का के क्ते मिया consist to गुखंड जिसका च्छेत्रफल दोसो इकईस डिस्मिल होता है तो दोसो इकईस डिस्मिल शहर के अंदर की जमीन जो आवासी जमीन रेजिदेंशल जमीन है ऐसे एकईस भूखंड दोजार साथ से दोजार दस के बीच में दो करोड़ शुला लाग रुपे में इस कंपनी के माली कॉन है तो इस प्रकार देजिस्वी आदव आबुले मां कंप्री के बाद्यस सब्सक्रण के करोड़ की संपत्ती के outta अब सवाल उठता है कि अमीत कात्याल ने लालु के बेटे-बेटियों को अपनी कंपरी का डिरेक्टर बनाया यह आपसे कोई ब्लड का रिस्टा नहीं था अपको इंवेस्टर नहीं थे आप कुछ नहीं थे क्यों आइसवर्ग इंडस्टी प्राइवेट लिमिटेड ने शेह राबडी देवर्धे जिस्वी को दे दिया क्यों अमित कात्याल ने 45 लाग का कर्ज दिया जो आज तक वापस नहीं हुआ क्यों एके इन्फो सिस्टम द्वारा रेलवे में नौकरी के लाबारती से जमीन लिखवाई गई क्यों इस कंप्री ने एक करोड़ नबे लाग के अनेक भुखंड कर दे क्यों इस कंप्री ने अपने स्थापना काल से आज तक कोई व्यापार नहीं किया व्यवसाय नहीं किया कोई टर्नोबर नहीं किया कि जमीन खरदने का काम किया क्या तेजस्वी आदा मातर पंदरह हजा खर्च करोड़ों की संपत्ति के मालिक कैसे बन गए क्यों अमित कात्यार उनके भाई राजस कात्यार ने इस कंपनी के सारे शेर एक लाग में राबणी देवी और तेजस्वी आदव को बेच दिया तेजस्वी आदव चंदा यादव तेजप्रता प्यादव लंबे समय तक कंपनी के डाइरेक्टर भी थे और इसमें कंपनी की डाइरेक्टर रागनी लालुर है और शेर वोड़र ने जस्वी अदव और राबणी देवी हैं क्यों इस कंपनी का इस्तमाल रेलवेइ नौकरी के लाबारती की जमील लिखाने में किया गया यहां करने कि लालो के रेल मंत्री के दौशाय साथ से लिकर 2010 के बीच ख़दी लालो जी। ज्यारवेग नौ तक रेलवेगे मंत्री थे अभी सीब्याइए ने जो एफाई यार दर्ज रिंब इंस मामले का उसने उलीक एक इन्फो शुंटम स्टम ने ख़रदा लेकिन इस बीच मुझे पता नहीं और वह सारी जाहत परताल में और वह सारी जमीन मिली होगी और वह जमीन उन लोगों के द्वारा बेची गई जो रेलवे के लाभारती है तो चार्शिट की कौपी जब सार्जिनिक होगी तभी मालूम पड़ेगा यह जो करते हैं कि हमको फ सरकार में आगे से सरकार को तोड़ने के लिए कारवाई की जा रही है इसरे कोई बदले की भावना से कारवाई नहीं है तत्यों की आधार पर सीविया कारवाई करती है और अब एडी की इसमें जो आमदनी हुए एक इंफो सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड है रेलवे के लावारतियों को और अन्य मामलों से जो लाव कमाया और किसके लिए लाव कमाया तेजस्वी यादव के लिए इसने परवक्तन दिर्देशाले में इसके अंदर प्रवेश कर चुका है और से मित्रों मैंने पहले भी कहा था कि देखी जो मामला है यह मामला सबसे पहले 2008 में स्री ललन सिंग स्वर्गे शरद यादव और मुक्तार अबस नकवी यह तीन लोग मिलने गए थे मनमोहन सिंग से उनको एक लिखित ग्यापन दिया और कहा कि रेल मंत्री के नाते लालू प्रशाद यादव रेलवे में लोगों को फोर्थ ग्रे की सरकार थी मामला देबा दिया गया सीबिया को जाच के लिए कभी दिया नहीं किया दोजार चौदा में जब एंडी की सरकार बने अब ललन सिंग फिर सक्रिय हूए फिर इनलोगों ने कहा कि हमारे कागजात क्या हुआ तो कागज था यह नहीं परदानना परदान मंत्री क इस पूरे घटना का मैंने जिक्र किया है इसमें मैंने इस पूरे घटना का दस्तावेज के साथ इसका मैंने जिक्र किया है और ऐसा नहीं कि सीबील मेरे या ललन सिंग्य दस्तावेज के आधार पर कारवाई कर रही है हमने तो एक लीड दिया एक सुत्र दिया उस सुत्र को बना कर जाँच जेंसिया और विस्तार से काम करते उनके पास ज्यादा साधान ज्यादा ताकत उनके पास है तो इसलिए यह जो डी 1008 या बन को देना चाहिए जब दिल्ली में जाते हैं जिस मकान में रहते हैं इसकी किमट डेड़ सो रुपे से ज्यादा है उस मकान क्या माली कैसे बन गए मैं अधी प्रेस कॉंफरेंस करूंगा तो दुसरी कंपनी एबी एक्सपोर्ट के बारे में बताऊंगा तो आज तो एक इंफो सिस्टम प्राइवेट लिमिटेड जिसका मुख्याले कहां पर डी वन जिरो एट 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 न्यू फ्रेंड्स को लिए जाते जिस्वी को और एक इंफो सिस्टम ने अभी तक फुल मिलाकर 21 भूखंड मेरे पास अगर कोई चाहेंगे तो एक एक डीटेल एक भूखंड का 21 भूखंड जो है 221 डिस्वील जमीन शहर के अंदर 221 डिस्वील जमीन का मतलब क्या होता है आप समझ सकते हैं तो दानापुर महुवा पानापुरी जो पूरा इलाका जब शहरी चेतर में प्रणत हो गया है वहां पर यह सारी की सारी जमीन और जो इसे मैं कहता हूं बिना बिजनस किये वह बिना नौकरी किये वह अर्मों खर्मों के मालिक बन गए और आज बयार का सबसे बड़ा जमींदार लालू प्रशाद यादों का परिवार ब्यार के इंदर है जिनके पास 111 से ज्यादा भुखंड के मालिक हैं पूरा का पूरा परिवार उसे मुझे लगा कि यह जो एके इंफो सिस्टम प्राइविट लिमिटेड जिसके मालिक बन गए और जिसका मुठ्याले डी वन जिरो एट न्यू फ्रे कि इडी से जुड़ा मामला है और इडी भी इस मामली की जाच कर रही है और उसे मैं ललन जी को और नितीज को धन्यवाद देना चाहूंगा कि आप लोगों के कारण जो है वियार के इंदर ब्रस्टाचार की इतने बड़े मामले का खुलासा हुआ है यह बात अलग कि आज एक मामले के बारे में अगर कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं तब ही आपने देखा जब पर मुक्यमंत्री राचुक है जुसील कुमार मोदी उन्होंने बताया कि उन्होंने तमाम चुजों की जनकारी दी और बता रहे थे कि आकिर इतने कम उमर में भी तैस्वी याकिर इतने संपति के मालिक कैसे बन गया और वहीं नहीं उन्होंने नितीज कुमार और ललन सीको बधाई भी दिया कि इतने बड़े घोटाले का उन लोगोंने उन लोगों के मदद से ही उजागर हुआ है और भी क्या कुछ का रहे थे पिहार के पुर्य उप्यमुक्यमं आपने इस वीडियो में देखा बस इसी तोरह कि तमाम ख़बरों के सब्सक्राइब जूड़े रहें तो तक रिंदन नवार